अस्सलामुअलैकुम। तो ये है turkish chicken kebab without grill without oven. तो बनाते हैं, चलिए तवे के ऊपर शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये है आधा किलो चिकन, चर्बी निकाली हुई है, दो तीन पानी से धो के मैंने मीडियम से थोड़े बड़े ही पीस किए और मैंने इसे छन्नी के ऊपर रख दिया था पंद्रह बीस मिनट आधे घंटे के लिए कि पूरी तरीके से जो, जो इसमें गीलापन है वो सूख जाए। और अगर आपको चाहिए तो आप पैट ड्राई भी कर सकते हैं। मैंने थाई पोर्शन लिए, आप ब्रेस्ट पोर्शन भी ले सकते हैं। इसे एक बाउल में डाल दीजिए। अब इसमें डाल दीजिए दो टेबलस्पून भरकर गाढ़ी दही। आप हंग कर दही डालें तो भी कोई बात नहीं है, वो भी आप ले सकते हैं। डेढ़ छोटे चाय का चम्मच टमाटर सॉस डाल दीजिए। आधा छोटे चाय का चम्मच प्याज का पाउडर यानी कि ऑनियन पाउडर मिलता है बहुत ही आसानी से बाजार में, वो डाल दीजिए। और आधा छोटे चाय का चम्मच गार्लिक पाउडर डाल दीजिए। अगर आपके पास ये दोनों ना हो तो आप गार्लिक पाउडर स्किप कर दीजिए और जो लहसुन का पाउडर मैंने डाला उसके बजाय आप लहसुन कूट कर या पीस कर डाल सकते हैं। आधा छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर, चुटकी भर या मैं वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच गरम मसाले का पाउडर डाल रही हूँ। आधा छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर भी डाल दीजिए। आधा छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए। आधा छोटा चाय का चम्मच नमक या स्वाद अनुसार, आधा छोटा चाय का चम्मच चिली फ्लेक्स, दो छोटे चाय के चम्मच विनेगर यानी कि सिरका, दो टेबलस्पून या डेढ़ टेबलस्पून ये तेल। ये मैं यहाँ पर ऑलिव ऑयल डाल रही हूँ, ऑलिव ऑयल हो तो बेस्ट है। और आधा नींबू निचोड़ कर डाल दीजिए, बिज्जे हटा दीजिएगा। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इसे ढक कर मैरिनेट करने दो तीन घंटे के लिए रहने दीजिए, या फिर आप अगले दिन रात को मैरिनेट कर दीजिए और ढक कर फ्रिज में रख दीजिए, नेक्स्ट डे बना लीजिएगा। मैं दो तीन घंटे के लिए रख रही हूँ। दो घंटे हो गए हैं। अब आपके पास tandoor हो तो tandoor में लगा दीजिए, या फिर मेरी तरह मेरे पास है ना ये सीख है, मैं इसमें लगा देती हूँ। आपके पास भी हो तो इसमें लगा दीजिए ऐसी लंबी लंबी डालकर। अच्छा, अगर आपके पास ये ना हो तो आप कोई बात नहीं, कांडी जो आती है ना, स्टिक्स आती है, उसमें वुडन स्टिक्स, उसमें लगा कर रख दीजिएगा और इसमें लगा लगा कर इन्हें साइड पर रखते जाएं। ऐसा जैसे धागे के अंदर हम कैसे वीव करते हैं वैसा वीव कीजिएगा, ऐसा पिरोइएगा और इन्हें साइड पर रख दीजिए। अब जो मसाला जो भी रह गया है वो बराबर से ले लीजिए और ये जो चिकन है इनके ऊपर लगा दीजिए ऐसे।
फ्राई पैन के अंदर दो तीन टेबलस्पून जितना मक्खन यानी कि बटर डाल दीजिए या फिर ऑलिव ऑयल डाल दीजिए और उसे फास्ट आंच पर गर्म होने दीजिए। जब गर्म हो जाए तो हमारी ये जो चिकन पीसेस है इसे लगा दीजिए, जो सीख में डालकर रखी है कच्ची, ये सारी डाल दीजिए और फास्ट आंच पर दो मिनट तक फ्राई कर लीजिए। जब दो मिनट हो जाए तो इन्हें पलट दीजिए और स्लो आंच कर दीजिए और पलट कर भी तकरीबन दो से तीन मिनट तक पकने दीजिए। जब दो से तीन मिनट पलट कर पका लें आप स्लो आंच पर तो फिर से फिर अब मीडियम आंच कर दीजिए और इसे तकरीबन फिर से दो तीन मिनट तक पकने दीजिए। तो इसी तरीके से अब यहाँ पर उलट पलट करते जाएं मीडियम आंच पर, और जब उलट पलट करें और आपको ये जो ये चिकन का कलर जो है चेंज होता नज़र आए और हल्का हल्का जैसे ग्रिलिंग स्पॉट्स आ जाएं, और तकरीबन टोटल मैंने पकाया ना आठ से नौ मिनट तक। तो आठ से नौ मिनट में तो चिकन आराम से गल जाती है। तकरीबन उलट पलट करते जाएं, हल्का हल्का मैं प्रेस भी करते जा रही हूँ। चूल्हा मीडियम पर है, आपको चाहिए आपके तवे में बहुत ज़्यादा चिटक रहा है तो आप हल्का स्लो पर, स्लो से मीडियम के दरमियान में भी रख सकते हैं इस बार। और देख सकते हैं आप अच्छे ग्रिलिंग स्पॉट्स आ रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आठ नौ मिनट तक पका लेती हूँ। आठ नौ मिनट हो जाते हैं तो इन्हें निकाल लीजिए और इसे इस तरीके से प्लेट में निकाल लीजिए, साइड पर रख दीजिए। तो ये बन गई हमारी बढ़िया सी मज़ेदार सी tasty delicious Turkish chicken kebab without grill without oven. अच्छा, मैं इसे है ना थोड़ी सी सैलड के साथ सर्व कर रही हूँ और साइड पर आप देख सकते हैं hari chutney जो दही वाली होती है उसके साथ सर्व कर रही हूँ। वैसे hari chutney का लिंक आप लोगों के लिए डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। स्पाइस आप इस रेसिपी में अपने स्वाद अनुसार एडजस्ट कीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।